हेलो एवरीवन, इस वीडियो में 312 का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे और सीखेंगे कि अभाज्य गुणनखंड यानी कि प्राइम फैक्टर कैसे निकाला जाता है। तो ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखते रहिएगा, क्योंकि हम इस वीडियो में बहुत ही आसानी से आप लोगों को अभाज्य गुणनखंड निकालना सिखलाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर कुछ इस तरह से हल लिख लेना है, जैसे कि यह सभी प्रश्नों में होते रहता है। अब देखिए, अभाज्य गुणनखंड निकालने के लिए इस तरह से कुछ लकीर सबसे पहले आप लोगों को खींच लेना है। अब देखिए, जिस भी संख्या का अभाज्य गुणनखंड यानी कि प्राइम फैक्टर निकालना है ना, उसको यहाँ पर लिख देना है। जैसे मैं हम इस वीडियो में 312 का अभाज्य गुणनखंड निकाल रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पर 312 इस तरह से लिख देंगे। अब देखिए क्या करना होता है, इस संख्या को सिर्फ अभाज्य संख्या से यानी कि प्राइम नंबर से कटाना होता है। तो चलिए अब इसे हम प्राइम नंबर से यानी कि अभाज्य संख्या से इसको हम कटाते हैं और पूरी तरह से कटा देना होता है। तो अब देखिए, हम देखेंगे कि यह किस प्राइम नंबर से कटेगा। जैसे मैं आप लोग पहले से जानते होंगे कि जिस भी संख्या के इकाई स्थान पर यदि जीरो रहेगा, दो रहेगा, चार रहेगा, छः रहेगा, आठ रहेगा, तो वह संख्या जो होती है वह दो से पूर्णतः विभाजित हो जाती है। तो देखिए यहाँ पर तो दो है, तो यह दो से कट जाएगा, मतलब यहाँ पर इकाई स्थान पर दो है, इसलिए यह 312 जो संख्या है यह दो से कट जाएगी, इसलिए हम इसे दो से कटाएंगे। तो चलिए हम इसे दो से कटाते हैं। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर कटाना भी हमारे साथ आप लोग सीखिएगा। अब देखिए यहाँ पर तो पहले तीन है, तो हम क्या करेंगे, एक इधर भेज देंगे, तो यह कितना हो जाएगा दो। तो दो को हम इस दो से एक बार में कटा देंगे, क्योंकि दो इकाई दो होता है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एक हम इधर भेजे हुए हैं और यहाँ पर एक है, तो एक और एक मिलकर कितना हो जाएगा ग्यारह। तो अब देखिए ग्यारह तो दो से कट नहीं सकता, तो अब हम इधर एक भेज देंगे दो के पास, तो यह कितना हो जाएगा दस। तो दस को हम दो से पाँच बार में कटा दें, क्योंकि दो पाँच दस होता है। अब देखिए इधर हम दो के पास एक भेजे हुए हैं, तो एक और दो मिलकर कितना हो जाएगा बारह। तो बारह को हम दो से छः बार में कटा देंगे, क्योंकि दो छः के बारह होता है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अब देखिए यहाँ पर भी देखिए देखिए एक सौ छप्पन के इकाई स्थान पर छः है, तो यह संख्या जो है अभी दो से कट जाएगी। हम बतलाए ना कि जिस भी संख्या के इकाई स्थान पर जीरो दो चार छः आठ रहेगा तो वह संख्या दो से पूर्णतः विभाजित हो जाती है। तो इसे पुनः अभी हम दो से कटाते हैं। तो अब ध्यान दीजिएगा, देखिए यहाँ पर पहले तो पंद्रह है, तो दो के पहाड़ा में पंद्रह तो आता ही नहीं है, तो हम क्या करेंगे, एक इधर छः की तरफ भेज देंगे, तो ये कितना हो जाएगा चौदह। तो चौदह को हम दो से सात बार में कटा देंगे, क्योंकि दो सात चौदह होता है। अब देखिए छः के पास हम एक भेजे हुए हैं, तो एक और छः मिलकर कितना हो जाएगा सोलह। तो सोलह को हम दो से आठ बार में कटा देंगे, क्योंकि दो आठ सोलह होता है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, देखिए इस भी संख्या के इकाई स्थान पर आठ है, तो यह संख्या भी अभी दो से कट जाएगी, तो हम इसे अभी दो से कटाएंगे। ध्यान दीजिएगा, देखिए हम दो से कटा रहे हैं, तो देखिए यहाँ पर पहले सात है, तो देखिए दो के पहाड़ा में तो सात आता ही नहीं है, तो हम इधर आठ की तरफ एक भेज देंगे, तो ये कितना हो जाएगा छः। तो छः को हम दो से तीन बार में कटा देंगे क्योंकि द्वितीय ही छः होता है। अब देखिए आठ की तरफ हम एक भेजे हुए हैं, तो एक और आठ मिलकर कितना हो जाएगा अठारह, तो अठारह को हम दो से नौ बार में कटा देंगे क्योंकि दूनावा अठारह होता है। अब देखिए यहाँ पर उनतालीस आ गया, तो देखिए यह संख्या जो है देखिए इसके देखिए इकाई स्थान पर नौ आ गया है, तो यह तो अब दो से कट नहीं सकता क्योंकि हम बतला ही दिए जिस भी संख्या के इकाई स्थान पर जीरो दो चार छः आठ रहेगा तो वह संख्या दो से पूर्णतः विभाजित हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर इकाई स्थान पर नौ आ रहा है तो यह संख्या नहीं कटेगी। देखिए अब देखिए तीन से कटने का नियम होता है, मतलब कोई भी संख्या तीन से कब कटती है, तब कटती है जब उस संख्या के अंकों का योग तीन से कट जाता है। तो देखिए तीन में जब नौ जोड़ेंगे तो कितना होगा बारह, बारह जो संख्या है वो तीन से कट जाएगी, इसलिए यह जो संख्या है ना उनतालीस, यह भी तीन से पूर्णतः विभाजित हो जाएगी, तो हम इसे तीन से कटा देंगे। तो देखिए यहाँ पर तो पहले तीन है, तो यह तीन इस तीन से एक बार में कट जाएगा क्योंकि तीन इकाई तीन होता है। अब देखिए यहाँ पर तो नौ है, तो हम देखेंगे कि तीन के पहाड़ में कितने बार में नौ होता है, तो तीन बार में, तो इस नौ को इस तीन से तीन बार में कटा देंगे क्योंकि तितरी के नौ होता है। देखिए यहाँ पर तो तेरह आ गया, तो तेरह जो संख्या है वो सिर्फ तेरह से ही कटेगा, तो तेरह को हम तेरह से कटा देंगे तो ये एक बार में कट जाएगा। देखिए इसी तरह से जिस भी संख्या का वो आप लोग अभाज्य गुणनखंड निकालिएगा उसको पूरी तरह से सिर्फ अभाज्य संख्या से यानी प्राइम नंबर से कटा लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर हम कुछ इस तरह से लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे हम, ध्यान दीजिएगा, लिखेंगे 312 का, ध्यान दीजिएगा, अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड। इसी तरह से आप लोगों को भी लिखना है जैसे हम यहाँ पर लिख रहे हैं। देखिए हम 312 को जिस जिस अभाज्य संख्या से कटाए हैं उसको यहाँ पर लिखेंगे, ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पर 312 जो संख्या है ना, देखिए देखिए यहाँ पर तीन बार दो से कटा है तो हम लिखेंगे दो गुणे दो गुणे दो गुणे। अब देखिए एक बार तीन से कटा है और एक बार तेरह से, तो उसको भी लिखेंगे तीन गुणे तेरह। तो यह जो आ गया ना, यही क्या हो गया 312 का अभाज्य गुणनखंड यानी प्राइम फैक्टर हो गया। अब देखिए इसको हम एक और रूप में लिख सकते हैं इस तरह से। देखिए दो कितने बार आया है, तीन बार, एक दो तीन बार, तो हम क्या लिखेंगे दो के पावर तीन गुणे। देखिए तीन एक बार आया है तो हम गुणे में सिर्फ तीन ही लिखेंगे और तेरह भी एक बार आया है तो हम सिर्फ तेरह ही लिखेंगे। तो यह भी जो हो गया ना दो के पावर तीन गुणे तीन गुणे तेरह, यह भी क्या हो गया 312 का अभाज्य गुणनखंड यानी प्राइम फैक्टर हो गया। तो आई होप फ्रेंड्स इस वीडियो में आप लोग अभाज्य गुणनखंड यानी प्राइम फैक्टर निकालना सीख गए होंगे।